नमस्कार फिर से एक बार आपका स्वागत है मेरे साथ इस समय इंडस्टी की बहुत खुबसूरत टैलेंटेट अभी नित्री अंजना सिंग जी खड़ी है और बहुत ही स्मार्ट और हैंसम लग रहे हैं आज इस समय देव सिंग साहब है खास बात यह है कि यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं सिंग साहब फिल्म की जिसका बहुत ही शांदार टीजर भी आया है पोस्टर भी पहले आ चुका था और इस फिल्म से जूड़ा एक बहुत ही खास कनेक्शन भी है कनेक्शन क्या है यह खुद अंजना जी ही बताएंगी बहुत स्वागत आपका आज बहुत पलक्षमय देव जी आया हुए है और काफी सारे लोग मतलब आए और जा रहे हैं जैसा जिसके पास समय थांक्यू सो मज आप आए और खास इसलिए है कि हम दोनों एक ही फिल्म में है जिसका नाम है सिंग साहब दर राइसिंग और जो की आप लोगों ने उसका ट्रीजर द दिख्या ही है और आप लोगों के जो कॉमेंस आये हैं वह बहुत ही पॉजिटिव हैं सब लोग सिफ वेट करें कि फिल्म कब आएगी कॉमन बात एक और है इसमें कि लाइन से उस दो तीन दिन पहले हमारे फिल्म के प्रिजूसर साहब है उदे भगत जी उन्होंने अपना ग्रह प्रवेश किया उसके चार पास दिन पहले एक देव जी ने ग्रह प्रवेश किया और आज मैं मेरे घर का ग्रह प्रवेश है तो सवाल यह बनता है कि यह में को तो 13 साल लगे बंबे में भर यानी के लिए अब को कितना समय लगा है मुझे भी लगबक इतने साल लगे होगा उस से जाधा ही लग गया होगा तो कॉमन ममलब बात इसमें यह है कि हम लोग जो सोच रहते कि अगर यह सिंग सहाब फिल्म तेरा साल पहले बन गई होती है या हम उस परिवार से जुड़ी हुई कोई भी सिनेमा पहले कर लेते तो यह चार पहले मिल जाती तो मतलब ह हमारे लिए वो फिल्म और वो सिंग साब परिवार बहुत लगी है बिल्कुल तेरा साल लग गया है अगर तेरा साल पहले फिल्म बनी होती तो आपका घर हो गया होता है एक बहुत बड़ा बयान जो है इनकी तरफ से आप क्या कहेंगे सचा ही है दिखिए इस से पहले मेरे इन्होंने डांस के साथ किया या ने आपका ने तो नहीं लेते थे जो जो नहोंने डिसीजन यू लेते थे जो ऊठीकिए था वो देखे मेरा हिमत करने लगा घर ले और अमनों शुटिंग घर थे बस रा स्टूडियो में यह बहुत कुछ थी बहुत कुछ थी मैं बोला क्या हुआ पितनी खुछ है तुनों के घर हो गया तो मैंने का चलिए बादाई मैं भी सोच नहीं ले लो फिर तोड़ी मंदर मैं डरता था हिम्मत लू लूँ नहीं लूँ लूँ ले लूँगा तो कैसे क्या होगा बच्चा भी स्कूल जा रहा तो शाइद मैं बहुत डर रहा था अंदर से तो दीनी दरे मेरी अंदर हिम्मत है और एक कि इनोंने कहा अप उदेब्यारी बोला है तो चाह दोस्तों नहीं और बोला मैंने का अधिये ऐसा जोग बना कैने कि हम लोग अने तीनों ने उदेशी में मेरा हम तीनों अधर होगे तो बड़ा अच्छा लग रहा है आप दोनों को देख करके सिंग सहाब की बात करते हैं और आप से शुरुआत करते क्योंकि रोल आपने करा है क्या पूरी कहानी है एक्चु इसा विसिकली बाओपिक है और श्री आरेंच सिंग जी की बारा में नहीं का हुआ कि एक ऐसे सक्ष जो बॉम्मेज जिसे शहर में खाली हाता आते हैं और एक बड़ा इंपार खड़ा करते हैं संब्राज खड़ा करते हैं उत्तर बात यह संज्जश स्ताफना करी हमार महान प्रियार फ्रोब लेकर जो प्रियम था जो सद्वावना उनके लिए है कि किसी ओटे वालों को देखना कि सब्सक्राइब और इनके हित में वो जो करना चाहरे तो नों किया उसके अलावने समास से वह पूद किया कई स्कूल के लिए डोनिशन दिये खूद के स्कूल से बनव ले दिए और उनकी सबसे बड़ी खास है कि परिवार मैंने लिए जॉइंट फैमिली है अभी उनकी पूरी फैमिली एक साथ है और एक दुस्ते के रिस्पेक्ट पर प्रेम है तो बहुत कम देखना है तो यह चीए उन फैमिली से सीखना बहुत ज़रोई है नहीं किसी हैं हमने काफी तस्वीरे देखी हैं बहुत अच्छी शांदार केमेश्री लग रही है और बहुत अच्छा जजबी रही है ठकुराइन के रोल में तो क्या कुछ आपकी जिंदगी से जुड़ा हो दिखा और क्या खासियत रही है आपके किरदार की मैंने श्री आरें सिंग कि अधरमबतनी का करदार ने बाया है राम सकी जी का और मैंने उनको देखा नहीं था मैंने आरें सिंग अंकल से तो मैं मिली हुती बद उनको जो भी मैंने देखा उनका बात करने का तरीका वो सब जो वीडियो थे मुझे दिखाए गए तो मैंने अपना 100% दिया कि मैं कर पाहूं ऐसा और इसका रिजल्ट मुझे जब हम लोग ने अभी टेकनिकल ट्राइल रखा था तो वो मतलब सबने जो मतलब उनकी मम्मी के रूप में और उनकी जैसा जो छोटे बच्चे दादी के रूप में सबने बोला नहीं ऐसी यही थी हाँ ऐसी थी और ऐसे ही थे थे इनकी कास्टिंग सींग साहीबा में, इनकी पहली itelי कंस्टिंग के वही हूए थी और कास्टिंग सहाब पाइनल ही नहीं उनकी कास्टिंग के समा और क्राईतिकल है लेकिन एक दिन हमारे फल्म के निर्देशाक दीरेज परभिशी हो जै उदह और शुभम पूर निदिश पिसमार से मिला जहां उमीद रहती हैं वह काम मिलता है जहां में उमीद चोड़े तो वह काम मिलता है पता निक्ति पिर जुड़ा इस फिल्म से और इस तरह मैं इस फिल्म को कर पाया और मैं मैं सबसे पहले धन्यवाद दना चाहता हूं हमारे निर्माताओं का उनको तो पता है कि देव सिंफोनों में देखा गूगल पर सब उन्होंने हामी भली हमारे डेक्टर के कहने पर हामी बली और साथ में पूरी टीप का स्खास करके अल्मिना जी का भी मैं धन्यवाद पर मेरे पुराने दोस्त है पिछले तस साल से दोस्ती है बागी फोटीन प्ली सपोर्ट किया है पूरी टीम के कव feelings के तो बहुत जादा सपोर्टीव है पता ही जल रहा है जिस तरीके से आपको देखते हैं तस्वीरों में आपसे सवाल मेरा ये है कि इतनी अच्छी कहानी इतने अच्छे वो जो मोशन पोस्टर आया था हर चीज बड़ी बारिकी से काम करा गया है तकलीफ मुझे इस बात की है कि इंडस्टि के लोग ने उस फिल्म के पोस्टर को बहुत जादा प्रमोट नहीं किया जबकि आजकल हर कोई कर रहा है किक्षारी जी कि फिल्म आजाके जाफ है क्यों आपको मुझे बहुत दुझ हों है आपको ऐसा कुछ फिलिंग आई है आप ने अपने सवालों का जबाब तुझी दे आ ना मतलब का कि किसारी जी और पावन जी का या जाना है कि हो कर रहे तो उस फिल्म से नहीं जुड़े हुए तो सिंग साहब का क्यों अच्छी चीजी को क्यों नहीं प्रमोट किया जाता अगर सच में गहराई की बात अगर मैं जाना चाहूं तो हमारे नहीं ने सपोर्ट किया है कि उस चीजी सब्सक्राइब हुए अभी में फिल्म की शुटी का दावहिद इस फिल्म में हिरो कि सारी उन्हों ने मैंने मैंने पॉइ प्छले पांस साल साओ कर सत्काम ने किया मैं एक जिन मेटल सैट्पे ववाय है और अगर मुझे धि बोली देव तारे को पोस्टर देख लए इस सींग सा बड़ा बढ़ियां में बाल तो मैंने वह सीन भी देखा नहीं बहुत तारी कुन टीजर भी देखा बहुत तो उन्होंने यह भी बोला कि जब रिलीजित हमने का बोली हम सब हम मेरे पोस्ट कर तो चलो एक अच्छा लग उन्हों कि अपनी चीजच प्रमोट कर रहे हैं तो और यांड बहुत बढ़ यहां ना चींक करना मैंने किया है मेरा अच्छा है मुझे पता है और ओडियन्स बताएंगी तो यहां जीब बनता है प्रमूट किया उन्होंने क्यों किया वो भी करते मैं भी नहीं करती हूं लेक्ट उनकी भी कोई चीज आती है अगर मुझे जैनुरिली वह अच्छी लगती है तो बगेर बोले में प्रमोट करती हूं अगर नहीं अच्छी लगती है देली मालब दिन में 20 गाने तो आते होंगे ना 20 नह आए यह जरूरी नहीं मुझे सब अच्छा लगे तो किसी को मुझे मैस्ज करते बोले और ho becoming a बाए अच्छा लगे करää अगर मुझे के लिए अँच्छा लगे ऑख़ो गया कुंओ पेट करें मलेवारी फिर देखने की आदत है अच्छी चीजों करने की आदत है कि चीज़े चाहते हैं तो वही लोग शेयर करेंगे अगर अच्छा हो तो वो जब सिर्मा देखेंगी वो क्या बात करती है वो जब जाते जाते इस इंट्रव्यू के आगरी में यह बताते जाएं कि यह फिल्म हमें कब देखने को मिलने वाली है और क्या कुछ खासियत होगी फिल्म ग्रेडी है अब हमारे प्रूसर रटेक्टर बताएंगे कब तक फिल्म हम लोग जेख सकते हैं तो इसका जवाब उदर भीया देंगे तो जादा अच्छा है अब कि वो लोग बापस आए हैं देन देविल डिसाइड क्योंकि उनके फादर की फल्म है उनके फादर के बनी हुई है तो वहां तो लेक फल्म रेडी है अब वो जब गीता दीदी चाहती है तब वो रिलीज हो जाएगी और हम लोगों सभी लोगों के सामने आ जाएगी बहुत शुक्रिया और बहुत बदाई भी आप दोनों को सिंह सहाब के लिए और जैसे फिल्म आएगी फिर हम लोग रिव्यू भी करेंगे अंसे कोई सवार हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखना नमस्कार